कितनी प्यारी रोड लग रही है। तो भाई ये है रास्ता मेरा की हट्स जाने का। कितने फूल लगा रखे हैं यार, कितना सुंदर लग रहा है ये। और फूलों की पूरी खुशबू आ रही है, गेंदा के फूलों की। हाँ, वाह। फाइनली हम पहुंच गए हैं सवा पाँच बजे। लोकेशन अमेजिंग है, सामने का व्यू देखो, हट्स के सामने का व्यू अमेजिंग है। ये देखो मेरे पीछे दिख रहा है, यहाँ अपने रूम है ऊपर। और ये देखो गाइस व्यू, क्या ज़बरदस्त व्यू है। I think यहाँ से सनराइज होता होगा। सारे फ्लावर्स लगे हुए हैं सुंदर सुंदर, और व्यू ज़बरदस्त है। और ये अपना सामने रूम है, रूम भी बहुत अच्छा है एक्चुअली बनाया हुआ। ये देखो, ये ट्रिपल बेड वाला है। अपन ने लास्ट टाइम पे बुकिंग करी थी तो अपने को मिलेगा नीचे वाला बेड, बट नो प्रॉब्लम। अच्छा बना हुआ रूम। सारी ये ना मड की बनाई हुई है दीवारें। This is bathroom, ये बाथरूम है। और देखो छत भी पूरी वुडन की बनाई हुई है, सारा पत्थर का बनाया है। तो I think Good morning, hope everyone is fit fine and healthy. और ये है कोई सुबह का व्यू। सुबह के बज गए हैं आठ और अब हम निकल रहे हैं। आसपास तीन चार जगह हैं जो एक्सप्लोर करने के लिए और आपको भी दिखाते हैं, चलते हैं क्योंकि पूरा दिन है यहाँ पे, तो क्या करेंगे रूम पे बैठ के यार। आ, तो यार कल रात को डिनर हुआ, बहुत देर बातें हुई तो मज़ा आया। रात को बारह सवा बारह सोए, सुबह छः बजे उठ गए और सुबह सनराइज़ देखने को मिला और तो बहुत ही सुंदर नज़ारा था। सुबह सवा छः बजे के करीब जो है सनराइज़ हुआ था। मौसम है यार, और इस टाइम तो रोड भी खाली है और सुबह सुबह पहाड़ों के अंदर बाइक चलाना अपने आप में एक एक्सपीरियंस है यार। pauri जो यहाँ से है एक्चुअली मेराकी हट से, वो almost fifteen to sixteen kilometres है। छोटे छोटे गाँव यार कितने सुंदर लगते हैं ये। और जब भी पहाड़ों में आओ तो पहली फीलिंग क्या आती है यार, अपना भी घर होना चाहिए यहाँ पे, हम यहाँ आके रहेंगे। बट जो शहर में पला बड़ा है उनके लिए रहना बहुत मुश्किल है। और वैसे भी गांव की लाइफ इतनी इजी नहीं है जितना देखने में और सुनने में लगती है। It's very difficult. But भाई कल तो जो हालत हुई थी ना, बैक इतनी ज़्यादा दर्द कर रही थी, शोल्डर इतने दर्द कर रहे थे दोनों। हो हो हो। मैं तो सुबह लगाओ पाँच बजे घर से चला था, सवा पाँच, और सवा पाँच पहुँचे यहाँ, यानी बारह घंटे राइड की है। ओ, ये देखो, ये है व्यू भाई, देखो क्या व्यू है। देखो सारे बादल जो है नीचे हैं और हम बादलों के ऊपर हैं।
पूरी वो रेंज दिख रही है वहाँ से माउंटेन्स की। ओहो यार, बार बार रुकने का मन कर रहा है कि मस्त वीडियो आपको देखने को मिले। ये देखो वहाँ से शुरू हो रही है रेंज, और ये देखो सब बादलों में छुपे हुए हैं। पीछे भी एक रेंज है, शायद कैमरा कैप्चर नहीं कर पाएगा इतना। कितनी प्यारी रोड लग रही है, अमेजिंग, ब्यूटीफुल। मैंने इससे सुंदर हिल स्टेशन नहीं देखा है, इतना ब्यूटीफुल, इतना क्लीन, सफाई है सब जगह। ये जेल ये दिखती है हमारे वहां से होटल से। एक किलोमीटर आगे यहाँ सिग्नल नहीं है, no signal connectivity, specially board लगा हुआ है। और हवा ठंडी हो गई एकदम, और मन तो कर रहा है कि चलाता ही रहूं चलाता ही रहूं इस रोड के ऊपर। इतनी प्यारी रोड बनी हुई है, इतना प्यारी जगह है यार। तो pauri से कोई चार किलोमीटर पहले ही पेट्रोल पंप है। यहाँ से बद्रीनाथ का रास्ता भी दिखा रहा है। हाँ हाँ, हाथ ठंडे हो गए। गढ़वाल मुख्यालय pauri में आपका स्वागत है। ये देखो ऐसे ना बनाया हुआ है इन्होंने प्लेटफॉर्म व्यू देखने के लिए। पीछे भी एक बना हुआ था छोटा, ये तो और बड़ा बनाया है। ये गेट बन रहा है pauri का मेरे ख्याल से। सारे पाइन ट्रीज हैं चीना। पता नहीं मैं कहाँ आ गया हूँ, वो कहाँ चले गए हैं सब। कंडोलिया ठाकुर मंदिर, कंडोलिया पार्क, I think यहीं आए होंगे, यहाँ तो नहीं है।
हेलो,
भाई कहाँ हो तुम लोग?
टेका सर्च कर लो, टेका, टी ई के टेका।
देखो यहाँ से पूरा गांव नजर आ रहा है नीचे, मस्त।
ये देखो, ये मैंने कहीं और नहीं देखा यार किसी भी हिल स्टेशन पे ऐसे बैठने की जगह बना रखी है ऊपर नीचे। शाम को आओ बैठो ऊपर, व्यू का नज़ारा लो, सनसेट का नज़ारा लो या सनराइज़ का नज़ारा लो। ये पेड़ कितने सुंदर लग रहे हैं, ये सारे पाइन ट्रीज हैं। हम आ गए हैं टेका, ये pauri से ऊपर एक रास्ता निकलता है, वहाँ पे आ गए हैं टेका, और ऐसी ही राइड के लिए। और ये देखो नज़ारा, क्या ज़बरदस्त नज़ारा है। अब यहाँ पे हमारा चल रहा है बाइक्स का फोटो शूट सबका। सांप है सांप, वो देखो भाग गया। गाइस व्यू देखो, क्या व्यू है यार ज़बरदस्त वैली का। आज ऑलमोस्ट जो है फुल मून है और क्या व्यू है वैली का।
So guys, good morning and welcome back to the channel Doctor Rider thirty three. अब जो है वापस निकलने का टाइम आ गया है। टाइम हो गया चार बज के पैंतीस मिनट। तो अभी वापस निकल रहे हैं अपने घर के लिए, सब दिल्ली के लिए। और यहाँ से कोई सात आठ घंटे का रास्ता है। सुबह सुबह निकलने का ये प्लान था कि हम हरिद्वार जो है आठ नौ बजे तक क्रॉस कर जाएं, क्योंकि हरिद्वार में सबसे मेन जो है भीड़ होती है। तो होपफुली हमें कोई भीड़ नहीं मिलेगी और हम एक बजे तक वो सारे लोग अपने अपने घर पहुंच जाएंगे। कल काफ़ी ठंड हो गई थी यहाँ पे, एक्चुअली बारह बजे सो गए थे सारे और सुबह साढ़े तीन बजे इन्होंने उठा दिया। तो अभी मैं तो नहा लिया हूँ, नहाने के बाद अभी रेडी भी हो गए हैं, तो अभी चलते हैं बाइक पे। बिल्कुल अंधेरा है और टाइम पाँच बज गए हैं, पाँच बज के पाँच मिनट हो गए हैं। तो बस निकल रहे हैं, लोग सामान बांध रहे हैं। सबने लाइट लगा रखी है बड़ी बड़ी बाइक्स के अंदर, एकदम दिन कर दिया भाई सबने। देखो फॉग है यहाँ पे काफी। हर हर महादेव। नज़ारा देखो, सामने ही जो है सनराइज हो रहा है और मस्त बादल देखो कैसे उड़ रहे हैं, नीचे से ऊपर की तरफ आ रहे हैं। और ये नज़ारा है ऋषिकेश से पहले। टाइम होने वाला है पौने सात और हम पहुंचने वाले हैं ऋषिकेश। तो ज़्यादा दूर नहीं, I think forty fifty kilometre होगा यहाँ से ऋषिकेश। बट रास्ते में क्या यार नज़ारा है, मौसम बहुत बढ़िया है। बीच में एक off-road का पैच आता है, वहाँ थोड़ी दिक्कत हुई थी, वहाँ ज़्यादा टाइम लग जाता है। वो सात आठ किलोमीटर का पैच क्लियर करने में लगभग आधा घंटा लग जाता है।
ऑलमोस्ट जो है ऋषिकेश पहुंचने में हैं, पहुंच ही गए हैं। वही एक्सपेक्टेड किया था कि हम आठ बजे तक पहुंच जाएंगे और ये यहाँ पे पौने आठ ही पहुंच गए हैं हम, तो कहीं रुके नहीं हैं। अभी ब्रेकफास्ट जो होगा वो ऋषिकेश क्रॉस करके होगा, कोई आधा घंटा लगभग और लगेगा। धूप निकल आई है अभी और टेम्परेचर भी बढ़ने लग गया है, तो गर्मी लगेगी यार अभी थी थोड़ी देर में। तो टारगेट है कि एक बजे तक हम अपने अपने घर सब पहुंच जाएंगे। अच्छा था ये दो दिन का राइड। अभी तक मेरे किलोमीटर हो चुके हैं चार सौ छियासी और यहाँ से अभी दिल्ली लगभग तीन सौ किलोमीटर होगा। ये हाल है ऋषिकेश का, सुबह आठ बजे ऐसा हाल है तो सोचो दिन में क्या होगा। सो, Haridwar है यहाँ से चौदह किलोमीटर्स और दिल्ली है दो सौ पंद्रह किलोमीटर्स। ऋषिकेश में कुछ भी कर लो, कोई भी रास्ते से आ जाओ, आपको ट्रैफिक तो मिलेगा ही मिलेगा, ये हंड्रेड परसेंट कंफर्म है। पौने नौ हो गए हैं पूरा ऋषिकेश क्रॉस करते करते और हाईवे पे आते आते ऑलमोस्ट जो है एक घंटा हो चुका है। लिया भाई साहब कितनी बड़ी बड़ी परमार्थ आश्रम, कितने बाबा बाबा जाते हैं यार ये। My God, इतना बड़ा है हरिद्वार, कभी एक्सप्लोर ही नहीं किया यार अंदर क्या क्या है हरिद्वार में। अब मुजफ्फरनगर पहुंचने वाले हैं, दस किलोमीटर रह गए हार्डली, दस से बारह किलोमीटर। एक ब्रेक और लगेगा और फिर अपन सीधा घर। खाली है आज क्योंकि नेशनल हॉलीडे है तो रोड्स काफ़ी खाली हैं, ज़्यादा ट्रैफिक नहीं है अभी तक तो मिला नहीं ज़्यादा ट्रैफिक। हरिद्वार में मैं था, वो जब अंदर से गए थे वो ट्रैफिक बाईपास किया था हमने, गूगल पे दिखा रहा था गली में से निकल के आ जाओ आप, तो आधा पौना घंटा वहाँ सेव किया क्योंकि वहाँ पे ट्रैफिक जाम लगा हुआ था।